किसान साथियों नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, आदाब। किसान साथियों आप अच्छे होंगे, ठीक होंगे, भगवान से कामना करते हैं, दुआ करते हैं आप जहां भी रहें स्वस्थ रहें, अच्छे रहें, आपके काम में दिन दुगनी रात चुगनी उन्नति हो, परम पिता परमेश्वर से हमारी यही कामना है। किसान साथियों आज दिनांक 29 मई 2023 है। मैं Amit Mahala, तहसील लोहारू, डिस्ट्रिक्ट भिवानी, हरियाणा का स्थायी निवासी हूँ। और वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि जिन किसान साथियों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन घंटी को अवश्य दबा लें और उसके बाद ऑल पर क्लिक कर दें। इससे बेनिफिट आपको ये होगा कि आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलेगा और जो गुरुवार और रविवार को जो हम लाइव आप लोगों के बीच में आते हैं वो प्रोग्राम भी आप आसानी से देख पाएंगे और उसके साथ साथ नई नई जानकारियाँ आपको उपलब्ध होती रहेंगी और उससे आपको आपकी जैविक या प्राकृतिक खेती में आपको लाभ प्राप्त होगा। और जिन किसान साथियों को फेसबुक के ऊपर, इंस्टाग्राम के ऊपर, टेलीग्राम के ऊपर, व्हाट्सएप के ऊपर मेरे से फॉलो करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन सभी के लिंक आपको मिल जाएंगे, वहां जाके आप क्लिक करके ग्रुप में या फेसबुक पर आप ऐड हो सकते हैं। वहाँ भी आपको जैविक खेती से संबंधित काफ़ी जानकारियाँ आपको मिलेंगी। तो आज जो हम बात करेंगे उसका बहुत बड़ा महत्व है। आज जो हम बात करेंगे यानी धान की परंपरागत तरीके से बुआई होती है, यानी सामान्य बुआई होती है। जिस बुआई के अंदर धान के लिए नर्सरी तैयार की जाती है और नर्सरी तैयार करने के लिए उसमें क्यारियां बनाई जाती हैं और जब वो नर्सरी 20 से 25 दिन में तैयार हो जाती है उसके बाद उसकी रोपाई की जाती है। और रोपाई करने से एक हफ्ते पहले खेत में पानी 5 से 7 सेंटीमीटर तक रखना अति आवश्यक है। और उसके बाद लेबर लगा के, मजदूर लगा के, श्रमिक लगा के उसकी रोपाई करवाई जाती है। वो रोपाई जो होती है वो कहीं कम कहीं ज्यादा कम, कहीं ज्यादा कम कहीं कम ज्यादा, यानी पौधा सही लेवल के ऊपर नहीं लगता है। अब यहां पर सबसे बड़ी बात देखने वाली ये है कि पानी की ज्यादा खपत, लेबर का खर्चा ज्यादा, मेहनत ज्यादा। और मान लीजिए आपने नर्सरी तैयार कर ली और किसी कारणवश बरसात नहीं हुई, या आपके नहर में पानी नहीं आया, या जल सिंचाई का कोई साधन आपके पास नहीं है, तो आपकी फसल लगाने में विलंब होगा, देरी होगी। और फसल अगर सही समय पर आपने नहीं लगाई तो फिर आपका उत्पादन भी घटेगा। सामान्य रूप से जो धान की बुआई की जाती है उससे हमारी मिट्टी के ऊपर भी काफी प्रभाव पड़ता है, क्योंकि ज्यादा पानी की वजह से वो मिट्टी हमारी खराब हो जाती है और खराब होने की वजह से सबसे बड़ी जो बात है यानी लवणता आ जाती है, उसमें लवणीय वो मिट्टी हो जाती है और उस वजह से उत्पादन भी हमारा घटता है। ये खरीफ की फसल के बारे में हम बात कर रहे हैं। फिर आगे आने वाली रबी की फसल अगर हम गेहूं की लगाएंगे तो उस फसल में भी, उस फसल के अंदर भी हमें बेनिफिट नहीं मिल पाएगा, क्योंकि हम एक तो सबसे बड़ी गलती यहां पर यह कर रहे हैं कि लगातार एक ही खेत में धान खरीफ के मौसम में और रबी के मौसम में गेहूं लगाने का काम करते हैं। फसल चक्र को अपनाना तो हमने छोड़ ही दिया है। तो सामान्य विधि या परंपरागत तरीके से जो धान की बुआई की जाती है उसमें बहुत ज्यादा खर्चा हमारा आता है। खर्चा आने के साथ साथ एक तो पानी की कमी है, वो आप सभी जानते हैं। आधे भारत आज पानी के पीने की, यानी ये कह सकते हैं कि लाले पड़ रहे हैं, कमी पड़ रही है। और ये स्थितियां धीरे धीरे हमारी तरफ बढ़ती जा रही है, क्योंकि जैसे जैसे हम रासायनिक पेस्टिसाइड, रासायनिक उर्वरकों की अधिकता जो कर रहे हैं, उस वजह से हमारी मिट्टी में डेढ़ फुट के नीचे एक रॉक फास्फेट की परत जम रही है, जो बरस ना तो बरसात के पानी को नीचे जाने देती है और ना ही नहर का पानी लगाते हैं उसको नीचे जाने देती है, और ना ही आ, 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 हमारी कोई अन्य माध्यम से जो सिंचाई करते हैं उसके पानी को नीचे जाने देती है। तो ये हमारे लिए बहुत ही मुश्किल की घड़ी है। अब भी समय है किसान साथियों कि परंपरागत तरीके से जो आप धान की फार्मिंग करते हैं उससे आप छुटकारा जल्दी पाएंगे तो आप अच्छा रहेंगे। अब दूसरा सवाल यहां उठ के ही आएगा, आएगा कि जी फिर हम किस विधि से धान की रोपाई करें। आप सीधी तरीके से यानी सीधे बीज को सीधे तरीके से धान की बुआई आप कर सकते हैं, उसमें सीधा बीज मशीन के माध्यम से लगाया जाता है। जब बीज को आप अंकुरित कर लेते हैं उसके बाद बीज वहां लगाया जाता है और मशीन से, ट्रैक्टर की मशीन से जो बीज हम लगाते हैं उससे बेनिफिट क्या होता है, जमीन के कठोरपन को वो खत्म करता है और पौधे सही उचित दूरी पर लगते हैं, लाइन टू लाइन की दूरी अच्छी रहती है और उसमें उत्पादन ज्यादा होता है। और फिर उसके अंदर एक सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि जो रोपाई का जो खर्चा हमारा लेबर का आता है उसमें हमारी बचत होती है। और उसके साथ साथ जो हम सामान्य धान की बुआई करते हैं उसमें जो चार से पांच एक हफ्ते एक हफ्ते पहले बुआई से एक हफ्ते पहले जो चार से पांच सेंटीमीटर तक पानी का भराव करते हैं खेत में, उससे छुटकारा मिलता है, तो पानी की बचत भी आपकी होती है। अब सीधी बुआई के अंदर आपको करना क्या है, इसके लिए मैंने आपको कल वीडियो के माध्यम से छोटी सी जानकारी दी थी कि हम आपको एक ऐसा तरीका बताएंगे जिससे आपको बहुत अधिक लाभ होगा। सीधी बुआई अगर आप करवाते हैं मशीन से, ट्रैक्टर की मशीन से सीधी बुआई करवाते हैं, आज काफी ऐसी मशीनें आ गई हैं जो धान की सीधी बुआई हम कर सकते हैं। और सीधी बुआई के ऊपर हमें आना होगा, ये भी हमारे लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर ये हालात पैदा होती रही तो आने वाले समय में मैं ये आपको बता देता हूं, तो ये भूल जाना कि धान हम कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। इस बात के लिए मैं आपको बिल्कुल आज इस वीडियो को बिल्कुल याद कर लेना आप, आने वाले समय में इसका दौर जो होगा बहुत बुरा होगा। अब सीधी बुआई के लिए तरीका क्या अपनाना है आपको, वो मैं आपको बता देता हूं। आपको यहां पर गोंद कतीरा लेना है, गोंद कतीरा लेना है। सीधी बुआई करने, करने से पहले आप अपनी मिट्टी को समतल कीजिए और उसमें सिंचाई कीजिए। और सिंचाई करने के बाद जब आपका बीज अंकुरित हो जाए, जैसे आप बीज को अंकुरित करते हैं और उसके बाद उसकी बुआई करते हैं, अंकुरित हो जाए, उसके बाद आप गोंद कतीरा से बीज को लेपित कीजिए, यानी लेपन कीजिए। उसको बनाने का तरीका मैं आपको बता देता हूं। 200 ग्राम बबूल का, बबूल जो पेड़ होता है उसका गोंद आपको लेना है और 200 ग्राम आपको गुड़ लेना है और उन एक लीटर पानी आपको लेना है।
और उसको अच्छी तरह उबाल लेना है। जब 800 ग्राम पानी बच जाए तो उसको नीचे उतार के ठंडा कर लेना है। और ठंडा करने के बाद जो बीज आपने अंकुरित किए हैं उस बीज के ऊपर उसको पूरा छिड़काव कर देना है। और उसके बाद गोंद कतीरा का जो पाउडर आपके पास है, 50 किलो बीज अगर आपके पास है तो उसके लिए 2 किलो गोंद कतीरा काफी रहता है। और ये मैंने गोंद कतीरा का वीडियो बनाया था, उसमें भी आपको मैंने बताया था कि गोंद कतीरा का जितना वजन होता है उससे 100 गुना पानी सिंचित कर लेता है वो अपने आप में। फिर दूसरी खूबी उसके अंदर क्या है, नमी, वातावरण के अंदर भी अगर नमी है तो वो उसको सोखने का काम भी करता है। एक ग्लोबिंग यानी वातावरण को दूषित होने से बचाने में यह तरीका हमारे लिए लाभदायक है। अगर आप सीधी बुआई करवाएंगे, डीसीआर के तहत अगर बुआई आप करवाते हैं धान की, तो प्रति एक एकड़ 8 से 9 हजार रुपए का बेनिफिट आप ले पाएंगे, क्योंकि उसमें ना तो आपको नर्सरी तैयार करने की कोई मेहनत करनी, ना आपको उसमें रोपाई के लिए मजदूर लाने की आवश्यकता, और ना ही आपको किसी अन्य दवाओं की लगाने की आवश्यकता। और फिर चौथा मुख्य रूप से कारण, कोई भी बीज इसके अंदर आप ले सकते हैं, चाहे वो बीज आपके घर का हो, चाहे वो बीज आपका हाइब्रिड हो। कोई बीज की यहां पर वो नहीं है कि ऐसा बीज होना चाहिए, ऐसा बीज होना चाहिए। कैसा भी बीज आपके पास उपलब्ध है उस बीज की बुआई करवाइए। एक तो आपका उत्पादन बढ़ेगा, उसके साथ साथ आपकी मिट्टी सुधरेगी। और सीधी बुआई अगर आप करते हैं तो आपके खेत में पोषक तत्वों की भी अधिकता होगी, जिसके अंदर लोहा है, जस्ता है, फास्फोरस की मात्रा बढ़ेगी, उसमें इतना अच्छा बेनिफिट आपको मिलेगा। और फिर गोंद कतीरा से लेपित जो आपका धान का बीज है उसको अगर आप बुआई करवाते हैं तो बुआई करवाने के 20 और 25 दिन के बाद पहला पानी आपको लगाना है। उससे पहले आप देखेंगे तो उसमें पानी की कोई भी आवश्यकता आपको नहीं है। अगर इस दौरान बरसात हो जाती है और बरसात होने की वजह से मिट्टी कठोर हो जाती है तो आपको सिंचाई तुरंत कर देनी चाहिए।
सीधी बुआई अगर आप करवाते हैं, गोंद कतीरा से बीज को उपचारित करते हैं तो खरपतवार में भी आपको बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि पानी कम लगेगा तो खरपतवार कम आएगा। दूसरा, कीटों से आपका छुटकारा मिलेगा, काफी हद तक कीटों से आपको छुटकारा मिलेगा, क्योंकि ज्यादा नमी होती है जहां पर, वहां कीट का आवागमन अधिक होता है, क्योंकि गर्मी का मौसम है, ठंड ठंड सबको चाहिए, तो उसमें तरह तरह के कीट आएंगे, फिर उनके रोकथाम के लिए आपको तरह तरह के कीटनाशक खेत में डालने पड़ेंगे। किसान साथियों, मैं ज्यादा तो कुछ नहीं कहना चाहूंगा, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, आप चार एकड़, पांच एकड़, दस एकड़ में धान करते हैं तो एक एकड़ में अब की बार आपको धान जो है वो सीधी बुआई से करवानी है और गोंद कतीरा से उसको लेपी करना है, उस बीज को उपचारित करना है। कोई भी रासायनिक दवा वहां आपको नहीं लगानी है। बीज अंकुरित होने के बाद उसका बीज उपचारित करें, फिर वो हल्का सा सूख जाए तो उसको ड्रिल मशीन के द्वारा, जो मशीन होती है आपकी धान में जो यूज होती है बिजाई में, काफी मशीनें आई हुई है, उस मशीन से उस बीज की सीधी बुआई आप करवा दीजिए, उत्पादन बढ़ेगा। उसके अंदर गोंद कतीरा से एक बेनिफिट और भी आपको मिलेगा, यानी आप आ, आ, दो खेत हैं, जैसे एक में आपने सामान्य स्तर पर या परंपरागत तरीके से धान की बुआई बुआई करवाई है और दूसरी आपने करवाई है यानी सीधी बुआई, उसमें और उसमें उत्पादन में फर्क मिलेगा और उसमें और उन दोनों के बीच में कल्लों की संख्या अधिक होगी। जो गोंद कतीरा से आप धान लगाएंगे उसमें कल्लों की संख्या अधिक होगी और उसके अंदर जो जो हमारे सामने समस्या आती है झंडा रोग की, झंडा रोग निकलता है, एक अलग दिखाई देता है, सफेद जैसे हो जाता है वो, यानी पकने से पहले एक झंडा रोग होता है, तो वो उससे आपको निजात मिलेगा। तो यानी काफी अच्छे बेनिफिट आप इससे उठा सकते हैं सीधी बुआई से, और उत्पादन में बढ़ोतरी होगी, दाने में वजनदार होगा, दाना वजनदार होगा। आप सामान्य या परंपरागत तरीके से जो बुआई करवाते हैं धान की, वहां पर अगर आप पांच से छह बार सिंचाई करते हैं तो यहां आपकी फसल ओनली दो सिंचाई में पक जाएगी।
और एक समय के अनुसार पकेगी, ये नहीं कि जल्दी पकेगी। अब यहां सबसे जरूरी बात यह है कि एक तो हमें नहर के पानी का इंतजार नहीं करना, दूसरा बरसात का मौसम का इंतजार नहीं करना, तीसरा सिंचाई का साधन है तो हम उसमें जो सिंचाई करते हैं तो उसके लिए इंजन वगैरह वगैरह का यूज करते हैं, तेल का खर्चा बचेगा, आपकी मेहनत बचेगी, आपके लेबर का जो खर्चा आता है वो बचेगा, आपकी रासायनिक दवाइयों से जो उसको ट्रीट करते हो वो बचेगा। हल्का खरपतवार अगर आ जाता है तो उसको निकाल दें, ज्यादा हो जाए तो खरपतवार नाशक enhaancer के साथ में मिला के डाल दो। enhaancer अगर उस खरपतवार नाशक के साथ डालोगे तो उससे बेनिफिट आपको ये मिलेगा, उसका जहरापन जो है यानी जहरीलापन जो है वो उस enhaancer उसको खत्म करने का काम करेगा। तो धान के ऊपर काफी समय से ये हमारे सामने बातें निकल के आ रही थी कि किस तरीके से हम धान को सही स्थिति में ला सकते हैं, और अगर इसी तरह पानी भर के खेतों में लगते रहे तो पानी आने वाले समय में खत्म होने हो जाएगा, जल स्तर लगातार जा रहा है नीचे, और अपनी जमीन को आप खराब कर रहे हो, जमीन को लवणीय कर रहे हो, उससे उत्पादन घट रहा है। आने वाली रबी की फसल गेहूं की आप लगाते हो, उसमें उत्पादन आपका घट रहा है, उसमें आपका खर्चा बढ़ रहा है, और उसके साथ साथ आपका जीवांश कार्बन भी घट रहा है, यानी ऑर्गेनिक कार्बन जो सबसे महत्वपूर्ण मायने रखता है हमारे लिए, वो भी लगातार घट रहा है। अगर जमीन लवणीय हो रही है तो सीधी सी बात है जमीन का पीएच मान भी बढ़ रहा है। तो यानी यहां पर काफी फैक्ट पड़ रहे हैं और काफी हमारी बचत है सीधी बुआई में। तो मैं वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करूंगा, आप इसके ऊपर थोड़ा सा गौर फरमाइए और ये वीडियो जितना हो सके उतना फार्मर के बीच में शेयर करने का काम करें। इसकी संपूर्ण जानकारी जहां तक जो मुख्य मुख्य पॉइंट थे वो मैंने आपको बता दिए हैं, और एक संपूर्ण जानकारी का आगे आने वाले समय में इस धान के अंदर जो आने वाले रोग हैं उनको हम जैविक तरीके से कैसे निजात उस पर हम पाएंगे, वो हम वीडियो जल्दी आप लोगों के बीच में बना के डालेंगे। आशा करता हूं आज के आज दी गई जानकारी के अनुसार आप सहमत हुए होंगे, क्योंकि ये ये एक हमारे लिए बहुत जरूरी बन गया है सीधी बुआई धान की। तो आज का जो हमारा विषय था परंपरागत सामान्य बनाम सीधी बुआई धान की, तो इसके ऊपर आप ध्यान कीजिए, बहुत अच्छा बेनिफिट आप ले पाएंगे। तो इसी के साथ वीडियो को मैं समाप्त करता हूं। आने वाले समय में किसी अन्य विषय को लेके आप लोगों के बीच में फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए हम आपसे अनुमति चाहते हैं। आप जहां भी रहें स्वस्थ रहें। और जिन किसान साथियों को इस वीडियो से संबंधित कोई समस्या हो तो वीडियो पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर के ऊपर मैसेज करके संपर्क कर सकते हैं। और जिन किसान साथियों को तरल WasteDecomposer, enhaancer इत्यादि की आवश्यकता हो तो वीडियो पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर के ऊपर मैसेज करके मंगवा सकते हैं। तो इसी के साथ नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।